बमबम भोले बमबम भोले अब बस अब गंगा चलको मादेप के मंदिर तक और ले जाना है लेकिन ममी जी एक बात कहूं आप ज्यादा हिला मत करा करो चलने में बड़ा दिक्कत होती है मेरे बेटे मैं कहाँ पर हिलती हूं मैं तो आराम से कावण में बैटी पड़ी हूं तू जब तेजी से भाग कर चलता है तब ही कावण हिलने लगती है बैसे रावल ये तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हूं ऐसा काम आज के जमाने में बहुत कम लोग ही करती है जो अपने माबाद को कावण में बैटागर कावण यात्रा कराती है अब देखो एक तरफ कावण में तुम्हारे कम से कम पचांस साट लीटर गंगा जल है और दूसरी तरफ सोनिया जी बैटी वी है फिर भी तुम इतनी तेजी से चल रहे हूं जबकि मेरे पास तो 20-25 लीटर ही गंगा जल है तो मुझे पता चल पा रहा है कितना जादा बज लेकिन जब कावण यात्रापन निकले तो बजन को क्या देखना हम तो राउल सिफ के भक्त हैं सिफ जी के लिए कुछ भी कर जाएंगे लेकिन राउल एक बार फिर कहना चाहूंगा तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हूं आप बिल्कुल सही कह रहे हो राउल भाईया पास तो जादा गंगा चल नहीं है इतना लंबा सबरीत है करना बहुत मुश्गल होता है और राउल जी फिर भी इतना बजन लेकर चलना है बहुत बढ़िया काम कर रहे है राउल जी अगलेस और मोदी जी यह आपका बलपन है जो आम मेरे लिए ये बात बोल ले हो मैं ये सब कहा कर पाता सिब जी की किरपा इसे लिए ये सब कर पा रहा हूं हम भी मोदी जी सिब जी के बगत हैं सिब जी के लिए कुछ भी कर जाएंगे और बाई लोगों वीडियो को लैक करो चैनल को सब्सक्राब करो अरे केजरीपाल जी कैसे हलके हलके इलान लगा रहा है हो जोर जोर से अनौसमेंट करो सब को जोर जोर से पताओ कि अपने गाउं में बिमान होटल खुल गया है जिसको भी जो चीज खाना है वो खाने के लिए चले आएं अरे मोदी जी आपने भी तो लोटे स्पीकर केजरीपाल जी के हाथ में थमा दिया है अरे इस लोटे स्पीकर को मेरे हाथ में थबाओ तबी तो मैं जोर जोर से अनौसमेंट करूंगा केजरिबाल जी तो चुपचाप करें हुए हैं फिर ही के पैसे ले रहे हैं जबकि मैं मेनस से यहां पर सब लोगों को खाना परोश रहा हूँ अरे राहूल नितीज कुमार जी कोई खाना परोस्ते रहोगे हम भी तो यहाँ पर आई हुए है हमारी तरब भी तो देख लो हमें भी तो खाना देतो इदर लालू जी आ रहा हूँ आ रहा हूँ आपी के पास आ रहा हूँ ये बताओ आपको खाना क्या है बोलो योगी जी क्या कहाओगे मकबालो अरे लालू जी इस होटल में आप मुझे लायो आपी बताओ क्या खाना है आप जो खिलाओगे मैं खाना लूँगा देखो योगी जी भालतु की तो बात मत करो, यहाँ पर बिमान होटल पर आप मुझे लेकर आयो, आप जो खिलाओगे मैं खालूँगा, जो मकबाना है मकबालो, देखो लालू जी भालतु की तो बात करो मत, यहाँ मैं जेम में पैसे डाल कर नहीं लाया हूँ, मैं समझे पैसे योगी जी देंगे कल को आपको लालू जी पैसे मैं क्यों दूंगा इस बिमान होटल पर आम मुझे लेकर आयो मोदी जी आज खाना किला रहा है उधार कर रहा है पैसे कल को आप दे देना अईसे करो लालू जी योगी जी तुम इस बिमान होटल से निकल चाओ तुम खाना मत काओं मेरे बिमान होटल के बार भील लगी वी है खाना खाने वालों की अगले ज्यादा महेंगा तो नहीं होगा खाना आप यहां पर ले तो आये मुझे मुझे लगता है बहुत महेंगा होगा इस बिमान होटल का हाँ बैसी जी लग तो मुझे भी यही रहा है क्योंकि यह बिमान में होटल बना हुआ है इसमें मोदी जी ने बहुत खर्चा किया है अब जब यहां आ गए तो बिना खाय तो जाएंगे नहीं चाहें कितने ही रुपे का खाना हो ना सही एक बोरी अनाच एक बोरी अनाच बेश दूंगा जाकर और क्या करूंगा लेकिन आज मैं डिम्पिल को यहां पर लेकर आयों तो खाना तो खिलाओं गाई बिमान होटल में अरे वह बैसी जी अगलेस कैसे घड़े-घड़े सोच रहे हो आओ अंदर आओ बिमान होटल में खाना आओ और भाइनों को वीडियो को लेकिरो चैनल को सब्सक्राब करो